जलकुम्भी को लेके जो मेरी याथिका लगाई गई थी उस पर इस्टाइल लोग का दालत में 22 तारिक दी गई थी 22 तारिक को सभी को नोटिस तामिल हो गए थे साथ विवाग थे सातों विवागों को नोटिस तामिल हो गए थे पास की तरफ से पब्लिक प्रस्विक्रिशन के आये थे और एक के ते नगर निगम की तरफ से एसके बारगाउसाव आये इनना किसी ने भी जवाब दो तारिक होने के वादूद भी नहीं दिया इस पर मेरे दोरा एक प्रात्ना पत्र लगाया गया कि जब तक यह जवाब ने दे तब तक कोई अंत्रिम आदेश दिया जाए कि इतना पैसा और सब कुछ लगने के बाद उत भी जलकुम्पी खतम नहीं हो रही है और विराट रूप लिये जा रही है तो इस पर जांस के आदेश दिये जाए कि जब तक यह जवाब ने दे तक कोई अंत्रिम आदेश दिया जाए कि इतना पैसा और सब कुछ लगने के बाद भी जलकुम्भी खतम नहीं हो रही है और विराट रूम लिये जा रही है तो इस पर जांस के आदेश दिये जाए माने नहीं नहीं ने प्रातना पत्र रखकर आठ महीं आने वाली जिस पर हो सकता है कि कोई एक अच्छा आदेश आए इस एत्यासिक जील को बचाने के लिए मैंने देखा भी जो माराश के मुंबई से रवान थी दुए अजमीर पहुंची है जो करोड़ रुपे में है एक अल्रेडी पड़ी है और कोटा से भी इन्होंने क्राय पे मंगाई है तो कुल मिला के जो 24 गंटे वाँ पर काम होने के बाजूत और पिछले दो मेने से रेगुलर उसमें से जलकुम्भी को निकाला जा रहा है फिर भी जलकुम्भी वैसी की वैसे चस्की तस है वह खथ नहीं हो पा रही है तो उसके क्या कारण है उसके निस्तारण के क्या कारण है कहीं भी पता नहीं पड़ रहा है दूसरा जो सबसे बड़ा कारण जो निकल कर आ रहा है उसमें ये भी है कि चारों और जो आना साकर का जो एरिया है जैसे से हवा से चारों और गूंगती है तो तो यह जितने भी छोटे-छोटे तलाव है उन सब को खतम करेगी तो आने वाले समय बहुत बहाने को सकता है अगर विपरज़ जून में पिछली साल आया था अगर ऐसा भी आ गया तो उससे भी बैकर आगे जाएगी और ये एक विराट रूप लेगी तो सरकार को वे अन्य स इसमें डाली गई है तो एक वार जो पूर केंदे जितने जितने भी अधिकारी रहे उसको पर दाज कराना आती है और शक्राइब